हम सभी को कुकीज़ बहुत पसंद आती है और हमें बहुत तरह की कुकीज़ मार्केट में मिलती है, परंतु आज हम बनाएँगे क्विक, इजी लेकिन बहुत ही डिलीशियस कुकीज़ जिसे आप डेजर्ट के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। इसे आप pizza cookie, pan cookie, Pizookie किसी भी नाम से जान सकते हैं। इसे बनाने के लिए आप मेरा वीडियो देखें, पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। Pizookie बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई ingredients लिए हैं। One cup all-purpose flour, two teaspoon cornflour and half teaspoon baking soda. अभी हम इन ड्राई ingredients को एक साथ छलनी में छान लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर छलनी में All-purpose flour लिया है। इसी के साथ में हम कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर देंगे और साथ में Baking Soda भी ऐड कर देंगे और इन सभी को हम एक साथ ही छलनी की हेल्प से छान लेंगे। जब भी आप केक, कुकीज़ कुछ भी बनाएँ तो ड्राई ingredients को एक साथ छलनी से छान लेना बेहतर रहता है ताकि उसके कोई भी बिग पार्टिकल्स उसके अंदर ना रह सके। अभी आप देखिए ये हमारा छलनी से छन चुका है। अभी हम एक बार फिर भी स्पून, स्पैचुला या किसी विस्कर की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये तीनों बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है three fourth cup brown sugar, साथ में one fourth cup melted butter and one fourth cup condensed milk. Condensed milk घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए आप मेरा पुराना वीडियो देख सकते हैं, अदरवाइज ये मार्केट में भी बहुत इजीली अवेलेबल होता है। और इसी के साथ में मैंने लिया है Vanilla Essence. अभी मैं एक बड़े बॉल में बटर को डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ही मेल्टेड फॉर्म में आपको नज़र आ रहा है, लेकिन ये गर्म बिल्कुल भी नहीं है, ये रूम टेम्परेचर पर ही रखा हुआ था। इसी के साथ हम इसके अंदर Condensed Milk भी ऐड कर देंगे और साथ में जो हमने Brown Sugar ली है वो भी हम इसी के अंदर ऐड कर रहे हैं। और अभी इन सभी को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके लिए आप एक स्पैचुला या विस्कर किसी की भी हेल्प ले सकते हैं। ऐसे ही सिंपली मिक्स करना है। अभी हम इसके अंदर one four teaspoon vanilla essence add कर रहे हैं और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको तैयार करने में हमें लगभग वन फोर्थ कप मिल्क की रिक्वायरमेंट रहेगी। हम इसके अंदर two tablespoon milk add कर रहे हैं। हमें मिल्क धीरे धीरे करके ही ऐड करना है, एक साथ में पूरा ऐड नहीं करना है। इसको हल्का सा लिक्विड फॉर्म में बना लेने से शुगर बहुत जल्दी डिसॉल्व हो जाएगी। अभी आप देखिए ये सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अभी इस स्टेज पर हम इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट जो हमने लिए थे वो ऐड कर देंगे।
और अभी हम इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको मिक्स करने के लिए आप स्पैचुला या स्पून किसी की भी हेल्प ले सकते हैं। और अगर रिक्वायरमेंट हो तो जो मिल्क बचा हुआ था वो आप इसके अंदर ऐड कर लें और इसके बैटर को सिंपल ऐसा बनाकर तैयार कर लें। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसके बैटर को बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और जब आपका दिल करे आप बैटर को बाहर निकालें, बेक करें और Pizookie को तैयार कर लें। ऐसे में आप बहुत कम टाइम में ही Pizookie बनाकर तैयार कर पाएंगे। अभी आप देखिए हमारा ये बैटर तैयार हो चुका है और इसकी कंसिस्टेंसी मैंने इस तरीके की रखी है। अभी मैं इसको एक सिरेमिक डिश में डाल रही हूँ जिसके अंदर मुझे बेक करना है। आप चाहें तो कोई भी सिरेमिक डिश यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज आप केक टिन में भी इसको बेक कर सकते हैं। अभी इसको सिंपली आप स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से सेट कर लें। अभी आप देखिए स्पैचुला की हेल्प से हमने इसको इक्वली सेट कर दिया है और अभी मैं इसके ऊपर चॉकलेट चंक्स लगा रही हूँ। आप चाहें तो चॉकलेट चंक्स या चॉकलेट चिप्स कुछ भी लगा सकते हैं। इसी के साथ मैं वॉलनट भी इसी के ऊपर लगा रही हूँ। अभी हम इसे प्रीहीटेड ओवन में 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 20 टू 25 मिनट्स के लिए बेक होने के लिए रख देंगे। फिर भी आप अपने ओवन के अकॉर्डिंग इसके टाइम को थोड़ा सा एडजस्ट कर लें। अभी आप देखिए ये बहुत अच्छे से बेक होकर तैयार हो चुका है और ये देखने में भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसका क्रस्ट बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर का लग रहा है। ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसमें यूज़ होने वाले ingredients को हम एक बार फिर से रिकैप कर लेते हैं।
Pizookie को आप ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसके स्वाद और प्रेजेंटेशन को और बेहतर बनाने के लिए आप किसी भी ice cream topping के साथ सर्व करें और इसके स्वाद का लुत्फ उठाएं।